हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, अभी-अभी maharashtra board ने अपनी scert की वेबसाइट के ऊपर economics class 12th का question bank डाल दिया है और उसी के संदर्भ में ये वीडियो है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, कैसे, अ, आपको डाउनलोड करना है और क्या है खास economics class 12th arts commerce और साइंस स्टूडेंट सभी के लिए economics का ये जो question bank जिसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार किया जा रहा था वो फाइनली आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ आपको जाना है अपने ब्राउज़र पर। ब्राउज़र में आपको M double A dot A C dot in ये वेबसाइट है हमारी, अ, scert की, और इसी पर आपने बाकी के भी, अ, जो इससे पहले कुछ आए थे क्वेश्चन बैंक्स वो यहीं से आपने डाउनलोड किए थे। इसी वेबसाइट पे जाएंगे, इयत्ता बारावी प्रश्नपेढी याच्यावरती आपण क्लिक करायचं आहे आणि इकडेच तुम्हाला, अ, सर्व विषयांचे जे इंग्रजी माध्यम इंग्लिश मीडियम के जो भी, अ, question bank अवेलेबल हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। इसमें एक एडिशन हुआ है कुछ ही टाइम पहले आर्ट्स साइंस कॉमर्स के लिए economics सब्जेक्ट का। आप इस पर डाउनलोड के बटन पर क्लिक कीजिए और आपके सामने ये जो economics स्टैंडर्ड 12th का पीडीएफ है ये ओपन हो जाएगा। दोस्तों, इसकी रूपरेखा similar to what, uh, the other PDFs were, उसके जैसी ही रूपरेखा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, economics 49 जो सब्जेक्ट कोड है वो दिया है और साथ ही साथ दो सूचनाएं जो पहले के question bank में थी वही यहाँ पर भी दी गई हैं। फक्त विद्यार्थ्यांना प्रश्न प्रकाराचा सराव करून देण्यासाठीच सदर प्रश्न संचातील प्रश्न बोर्डाच्या प्रश्नपत्रिकेत येतीलच असे नाही याची नोंद घ्यावी। यानी फिर एक बार उन्होंने एक, अ, समूह क्वेश्चंस का देने की कोशिश की है ताकि आप पेपर पैटर्न को भी समझें और, अ, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के आईएमपी क्वेश्चंस की तरह ही आप इसे लीजिए। बहुत अच्छा ये question bank मैं मानता हूँ ऑब्जेक्टिव्स के लिए खास तौर पर, क्योंकि हर चैप्टर के आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स अच्छे तरीके से मिल जाते हैं। साथ ही साथ, अ, इसके अंदर कई अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस का समावेश किया गया है और आपने अगर अच्छे से तैयारी कर ली इस question bank में से तो मैं समझता हूँ आप पूरा सिलेबस झटपट कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर, अ, 32 पेजेस का ये economics का पीडीएफ है और इसे आप डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर, अ, टॉप राइट पर इधर डाउनलोड का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। गौर से अगर देखेंगे आप इसे तो पहले सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, यहाँ पर सभी ऑब्जेक्टिव्स आपको नजर आएंगे। हर चैप्टर के चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पर दिए हैं क्योंकि आपके पेपर पैटर्न के अनुसार 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव्स आने वाले हैं। अगर आप नीचे स्क्रॉल करें तो आपको अलग-अलग टाइप के ऑब्जेक्टिव्स भी नजर आएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट the correlation, इसके अलावा MCQs, filling the blanks, give economic terms, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे एग्जाम्पल्स आपको, कई सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर गिव इकोनॉमिक टर्म्स के मिल जाते हैं। फाइंड the odd word, तो यहाँ पर आपको अलग-अलग क्वेश्चंस फाइंड ऑड वर्ड के मिल गए हैं।
तो बेसिकली पूरी तैयारी आप question bank से कर सकते हैं। अच्छा पीडीएफ मैं इसको मानता हूं, इसमें क्रिटिसिज्म्स होंगे, इसमें रिड्यूस सिलेबस या आउट ऑफ सिलेबस की बातें होंगी, एक्स वाई जेड कुछ भी हो, हमें बोर्ड से कुछ मिला है और उसका हम कैसे इस्तेमाल करते हैं ये असली स्टूडेंट की पहचान होनी चाहिए और आपको इसको अच्छे से यूज़ करना है। मैं थोड़ा सा डायरेक्टली नीचे आता हूँ और स्क्रोल करते हुए नीचे आकर मैं आपको डायरेक्टली कुछ क्वेश्चंस दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि इन्होंने हर पेपर पैटर्न के हर क्वेश्चन को कवर किया है। जैसे अभी बात करें डिस्टिंग्विश बिटवीन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हर चैप्टर के अलग-अलग टाइप के डिस्टिंग्विश यहाँ पर दे दिए गए हैं। ओके, तो कुल मिलाकर के 25-30 के ऊपर ही डिस्टिंग्विश यहाँ पर आपको नजर आएंगे। सभी इन्होंने हर चैप्टर को कवर किया है, तो कोई काट कसर यहाँ पर आपको नहीं देखने मिलेगी, मगर पूरी तरह से डिस्टिंग्विश आपका प्रिपेयर हो जाएगा अगर आप यहाँ पर ध्यान देकर चैप्टर वाइज डिस्टिंग्विश पढ़ना चाहते हैं। तो slicing method, lumping method, partial equilibrium, general equilibrium, time utility, place utility. मुझे ऐसा लगता है दोस्तों इसी में से कहीं ना कहीं आपका पेपर सेट हुआ है और सभी जो संभावित क्वेश्चंस हैं वो इन्होंने यहाँ पर दे दिए हैं। आंसर the following की बात करें तो यहाँ पर कई जाने माने फेमस क्वेश्चंस भी आपको नजर आएंगे। Features of micro economics, scope of micro economics, features of macro any four, scope of macro, इसके अलावा four types of utility, four features of utility इत्यादि अलग अलग प्रकार के यहाँ पर आपको क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चंस दिए हैं। इसके अलावा और भी आप देखें तो इंडेक्स नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन है। वंस अगेन कुल मिलाकर के 25 क्वेश्चंस यहाँ पे आंसर the following में आपको नजर आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चार की बात करूं तो अग्री डिसअग्री वंस अगेन, तो आप देख सकते हैं अलग अलग टाइप इन्होंने सब कवर कर दिया है और फिर से 25 यहाँ पर अग्री डिसअग्री भी आपको देखने मिल जाएंगे। ओके, तो आप आसानी से इस पीडीएफ्स को गो थ्रू कीजिए, डाउनलोड कीजिए, प्रिंट निकालिए और इसके हिसाब से जो भी समय बचा है आप कोशिश कीजिए कि आप question bank को फॉलो करते हुए अपनी प्रैक्टिस जारी रखें। बाकी काफ़ी आसान है इस साल पास होना अगर आप मेहनत करेंगे और मेहनत से आप पढ़ के अच्छे से पेपर को प्रेजेंट करेंगे तो आप डेफिनेटली अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। आखिरी क्वेश्चंस की अगर बात करूं दोस्तों, जो लॉन्ग आंसर का क्वेश्चन होता है तो लॉन्ग आंसर के क्वेश्चन में भी सारे फेमस क्वेश्चंस आपको नजर आएंगे। आंसर इन डिटेल के अंदर explain the concept of micro economics and its features, law आपको तीनों ही नजर आएंगे। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज थे कि लॉ ऑफ सप्लाई कैसे आएगा, लेकिन यहाँ पर उन्होंने question bank के अंदर लॉ ऑफ सप्लाई भी डाल दिया है, law of DMU, law of demand, law of supply and its exceptions. तो हर लॉ को आप पढ़ लीजिए, ये बात तो क्लियर हो जाती है कि लॉ तो पढ़ना ही आंसर इन डिटेल में आ सकता है। प्राइस इलास्टिसिटी के टाइप्स वगैरह वगैरह हर टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर आपको question bank में उपलब्ध करा के दिए हैं। बत्तीस पेज का एक और पीडीएफ आपके लिए ये सरकार के द्वारा आया है, तो ज़रा इस पर गौर फरमाइएगा, इसे डाउनलोड कीजिए और अपनी पढ़ाई को एक बूस्ट देने के लिए हो जाइए तैयार। बहुत बहुत शुक्रिया, मिलेंगे फिर एक बार दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी आप डायरेक्टली इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much, do like, share and subscribe.